सो वेलकम गाईस अपसे करें इस न्यू वीडियो में तो इस वीडियो में हम सिखने वाले हैं JPG format और PNG format के बारे में तो यह JPG format का full form है join photographic expert group और PNG का full form होता है Portrable Network Graphic तो यह basic यह दोलों का full form है अब हम जानते हैं कि what is JPG and what is PNG तो simple कि JPG मतलब कि SEE में joint photographic expert मतलब कि जिसमें अपनी भासा में बोले तो जिसमें background होता है मतलब कि जैसे कि यह बीच वाला character है इसके पीछे जो यह दिखा आए यह सब background तो इसको हम बोलते है JPG और PNG का मतलब क्या होता है कि जिसमें background होता नहीं है मतलब कि example के तो हम देखते हैं तो समझ लीजे कि मुझे सिफ यह character चाहिए मुझे यह background वाला चीज नहीं चाहिए तो मैं कोई भी selection tool से मैंने background यह delete कर दिया ओके तो यह हमारा character आ गया अब समझ लीजे कि यहां से हम जब भी file सेव करते हैं तो यहां नीचे आप देख सकते हैं कि सेव टाइप में Photoshop और उसको में change करके यहां से यहां से उसकी quality को maximum रख देता हूं और ओके अब वापस से हम सेव करते हैं फाइल में जाके save as अब यहां पर हम jpg नहीं लेंगे यहां पर हम लेंगे png format और यहां पर जाके मैंने save और ok कर दिया अब आपको मैं difference समझाता हूं यह दोनों के बीच का हैं तो सबसे पहले हम यहां पर download में जाएंगे अब यह हमने जो फाइल लेती यह किसमें save होई jpg में और यह file होई png में तो jpg में होई उसको हम देख सकते हैं कि इसका format आप यह देखें last में यह format में jpg आ गया है और इसका यह format है यह png आ गया है तो यह format में हमने save तो कर लेकिन difference क्या है तो यह देखें जब भी हम jpg में file save करते हैं तो उसके बेगराउंड में automatic white color का बेगराउंड आ जाता है क्योंकि हमने jpg में save किया है वह automatic बेगराउंड में अगर कुछ ना हो तो automatic white बेगराउंड डाल देता है जबकि png मतलब potrable network graphics मतलब कि जो ग्राफिक लिया है वही आएगा उसके अलावा कोई बेगराउंड आएगा नहीं तो यह difference है png और jpg में अब आप यह समझ गए कि what is png और jpg अब मैं आपको बता देता हूं कि कैसे हम create कर सकते हैं हमारे पास यहां कुछ images है अब समझ लीजिए यह वाली image तो में try कर दी अब यह देखिए यह image है इसका हम format देखे तो यह भी jpg में ही है तो यहां से ट्रैक की और उपर रख दी कंट्रूल स्यों चोह यह मैंने नेट पास दाउनोट की हैß समझ लीजिए कि इसका भी आप देख सकते हैं कि यहां पर इसमें बेगराउन है मुझे रिमूव करना है तो बेगार्ट हताने के लिए बहुत सारे हैं आप कोई भी तुल ले सकते हैं जैसके मैं यह तूल लेकिन के उसका बेग राउन हता क्योंगा कि और आपको डिखाने के लिए सिंपल सेलेक्षन किया है और यहां से मैं इसको डिलिट करूं गा तो ए बीच वाला डिलिक होगा तो है CTRL 6 I और यह तो आप देख सकते हैं कि मैंने ये background हटा दिया तो कोई भी image को jpg बनाना है तो सबसे पहले आपको इसका background डिलीट करना को देगा अब आप देख सकते हैं कि इसका background में डिलीट कर दिया है अब करना कुछ नहीं सिंपल फाइल से यहां से हमको लेना है not jpg हमको लेना है png मतलब कि potrable file और save करने का है तो आप देख सकते हैं कि डाउनलोड में कि यह image हो गई है अब आप यह image कहीं पर भी रख सकते हैं जहां रखना चाहें वहां रख सकते हैं अब दूसरा वैसे ही हम यह वाली image लेंगे तो यह वाली image लेंगे png है png मतलब कि यह पहले से ही png file है तो हम इसे नहीं cut करें तो भी चल रहेगा हम कहीं पर भी रख सकते हैं वह भी चलेगा जैसे कि यह image लेकिए इसमें png format है लेकिन कभी कभी क्या होता है कि website के से हमको image डाउनलोड करते हैं तो ठीक तरह से वह लोग रखते नहीं है वह सिफ png एक्सेंसर रख देते हैं लेकिन image में background तो होता ही है देखिए तो मैं ऐसे ही इसमें जाओंगा यह लिया और background को मैं delete कर दिया और अगर वह png में गया और save as में गया और png वाला select किया and okay तो यह देख सकते हैं कि हमारा यह वाला image भी अब png में convert हो चुका है तो basic था यह जो मैंने आपको बटा दिया कि what is jpg और what is png तो यह चीज हमको future में बहुत कामाएगी तो आप समझ लिए कि समझ लीचिए कि यह क्या होता है तो मिलते हैं next video में guys thank you for watching this video मिलते हैं